बगत सिंग को भी नहीं बूलें समय आने पर हम इंट से हीट बजा देंगे 25 तारीक को हम संपूर्ण रूप से राज्थान बंद का हावान है कोई हमारी मांगे जायज है उन पर विचार करें सरकार साना बोती पर विचार करके हमारी मांगों को लागू करें बेच यारों मरीजों का क्या कसूर जो आपके दर्ना परदर्शन से पीडित है इमर्जेंसी से वाए हमारी चालू है और हमारा स्टाफ भी करेरत है पर कार नहीं मानने कि तब तक हम हमारी दर्ना परदर्शन जारी रखेंगे और 25 तारीक से सामुई अवकास पर जा रहे है इस किया है कि स्टाफ है इस कोई ये कहरे हैं हमारी 11ारा मैंडे हैं 11 अवह पाती है है सरकार के पास इदने कसी कहां सिखाज़न आपके यह दे नहीं पाता है है आज हम हैं बैरोड में जो सरकारी होस्पिटल में उस नर्सिंग इस्टाब कर्मी अपनी 11 सुत्री मांगों की धरना पदस कर रहे हैं तो चलिए उनसे बात करते हैं क्या कहते हैं आप क्यों बैठों यहां सबसे पहले तो विवेक भाई मैं आपको धन्यवा देता हूं आपके चैनल को कि आपने हमें कवरेज किया और इसके साथ ही मैं राजस्थान की जनता से माफी चाहता हूं नर्सिंग कर्मियों की तरफ से हम गांदिवादी तरीके से आंगलन कर रहे ह इनको स्वाश चेवाँ में जो भी परतिगुल परबाब पड़ता है रहे नर्सिंग के अंदर उसके लिए मां सभी नर्सिंग कर्मियों की तरफ से नर्सिंग अधीकारियों की तरफ से समस्थ राजस्तान की जनता शे माफी मांगा तो मांगे हमारी 11 सुत्री मांगे है वीवेक वाई, इसके लिग पहली केंदर केंदर के समान तो सब पीछड़ा प्रदेश भिहार है, विहार शे भी सरेनी का हमें वेतन मिल रहा है, एक छोटा सा उधान में आपको देँ सफाई कर्मी को राज सरकार appreciate never की देती है जबकि की आसिंग कर्मी को सुरुआतं में 89 शो रुपए देती है सात अजार्ज स्वरुपए देती है कि सरकार से अभी ता कोई सकारात का हावान है कोई भी हमारी चीज़ावाओं में नर्सिंग के बिल्कुल बंद रहेगी 100% रहेगा और गॉर्मिंट अमारे पर्देश ने तर्ट तो कोई अभी तक कोई भी बात ले लिए गुवर्मिंट ने आपको लगता है कि सरकार आपकी बात मानेगी बिल्कुल मानना से सामुईक अवकास पर यहां सब्सक्राइब कर रहे हैं और धुकंड़ का सामुईक जो अवकास यह चल रहे हैं शोले तारिक से चोबीस तक दो गंड़े का चलेगा 25 सामुईक अवकास है और जयपूर में मारे लिए यहां सरकारी होस्टिल में आने वाले मरीज हैं तू उनको परिशानिया होती है इसके बारे में आप क्या काओगे उनका कोई क opposite नहीं है पर अमारी बाक्चों को सरकार तक पहुँचाने के लिए हमारे यही जरीया था और कोई जरीया नहीं हम सांती प्रिये गांधिवादी तरीके से अंदलन कर रहे हैं हमारी मांगे जायज हैं उन पर विचार करें सरकार साना बोती पर विचार करके हमारी मांगों को लागू करें ताकि हम पबलिक शेवाँ से हम भी वेथित हैं अब जनता है क कि अभी वारतालाव के लिए आमत्रिच नहीं किया है गोवर्मेंट ने लेकिन प्रक्रिया जारी है जैसे ही मिलेगी सुचना उस शकारातम बाते होंगी तो प्रदेश नेतर्च के निर्देश पर हमें धर्णा समाप्त कर देंगे आगे की रणनीती बंद कर देंगे यहीं सर इस गल मांगे हैं कोई भी ऐसी मांग नहीं है जो कि गल्त हो और हमारी मांगों के उपर सानुबूति पूरग विचार करें और सकारातमक रूप से हमें विचार करके हमें वेतन जो भी जगतिया है उनको दूर करें सरकार यहीं क्यों कर रहे हैं जैसा कि हमारे सीनियर स्टाफ बता चुके हैं कि केंदर के समान वेतन बत्ते और हमारी 11 सुत्रिय मांगे आपकी कोई सरकार से बात हुई है अभी तक कोई बात नहीं हुई है और जो यह सकारातमक रूप से धरना प्रदर्शन किया जा रहा है यदि इसका जबाब नहीं मिला तो फिर हम आकरमक रूप से भी उन बेचयारों मरीजों का क्या कसूर जो आपके दरना परदर्शन से पीडित हैं इमर्जेंसी से वाए हमारी चालू है और हमारा स्टाफ भी कारेरत है तो इधर नर्सिंग स्टाफ बैठा हुए था उनसे बात की तो वो उन्होंने अपनी पीडा बताई है तो क्या नाम है मेरा रोतार आश कांसे आप वावडी से आप यहां श्पिटल में दवाई लेने के लिए दवाई लेने के लिए आए तो आपको दवाई समय पे मिल गई नहीं का मिल गई यह तो सब अड़ताल पे ऐसे कोई बिचारा आपनोडे देरे वाई वाई चलना पड़ेगा अब यह तो सब्सक्रावाई